नमस्कार दोस्तों, आज का टॉपिक है रियल स्टेट मार्किट में, गुरग़ों रियल स्टेट हो चैक दूसरी को रियल स्टेट हो उस मार्किट में तीन से чार तरह के लोग इनके उपर चर्चा करेंगे और आप देखना आप कौन सी कैटेगरी में डलते हैं और इस जानकारी का बहुत फाइदा होने वाला है एक कैटेगरी है जो पुराने आशिक ठुकराए हुई जो जहां फ्लाइट में फस गए आमरपाली के खई गरेटर नौड़ा में जिनके परिवार में प्रॉपर्टी फसी पड़ी है या जिनने कोई प्रॉपर्टी ले ली बनी नहीं मालों अंसल का वो 103 वाला है जो अभी करके बन रहा है दौर का एक्स्प्रेस वे पे या इस तरह की प्रोजेक्ट में आप जो डले हुए हैं कुछ इस तरह के लोग हैं अब इन तरह के लोगों का पर चर्चा करेंगे फिर एक तरह के लोग हैं जिनने फ्रेश अपने जीवन में कोई प्रॉपर्टी खरिदी है एक साल, दो साल पहले या अभी खरीदी है यह वो हैं जो फसीं ही नहीं क्योंकि जीवन की पहली property ही अभी खरीदी क्योंकि उमर का जो cycle है उनका उस तरह का cycle रहा है कई ऐसे लोग हैं जो धुरंदर हैं उनने बहुत सालों से property लेते आ रहे हैं कुछ उनकी फसी हैं, कुछ उनकी बहुत अच्छी करी हैं कुछ बहुत जादा अच्छी करी हैं, अब भी खरीद रहे हैं पहले भी खरीदने को त्यार थे हैं और वो बड़े परिपकवा लोग होते हैं, ठीक है? तो वो एक तरह के हैं तो इसमें देखा गया है कि जिनका जी जो फस्गे हैं ना वो तो हैं फेल्ड आशिक की तरह हैं उनके लिए तो अगर आदमी के पॉइंट अफ़ी से बताओं तो सारी ओरते खराब हैं जैसे ना अगर प्यार में किसी का दिल को ये लड़की ये ओरत तोड़के चली जाए तो फिर वो सारी औरत समाथ से बिटरनेस हो जाती है उसको जो कि मैं नहीं बोलूगा अंजस्टिफाइड है क्योंकि अगर किसी का परसनल एक्सपिरेंस इतना इस तरह हुआ है तो में भी उसको इस तरह ही लगेगा लेकिन वही चीज रियल स्टेट में भी होती है और फिर ये लोग जो होते हैं ये बिटरनेस और नेगेटिविटी का लेवल इतना जादा हो जाता है कि सारे डिवलोपर्स चोर हैं गौर्मेंट इंफ्रास्रक्चर नहीं लाने वाली कभी कुछ अच्छा नहीं होने वाला ऐसा ये विश करते हैं क्योंकि अब ये वह वाली चीज होगी कि मालो मेरी शादी नहीं चली तो अब बस सब की शादियां वरबाद हो जाए इंफेट अगर कोई मुझे इस तरह करता मिल जाए ठीक है मैं एक्जामपल लेकर बता रहा हूं जैसे कि शोनू मैशोना मैमोना और ऐसे प्यार कर रहा है अपनी बीवी को तो चिड़ा है उसको जाके दो थप्ड़ मारने का मन करें कि ये ऐसे ऐसे नहीं करना चाहिए सब दिल तोड़ के चली जाएंगी ठीक है and you are not supposed to love and do like this तो ऐसी वाली feeling भी आती है and the same thing मैं बता रहा हूं real estate पे देखने को मिल रहा है comment sections में देखने को मिल रहा है social media पे देखने को मिल रहा है और इसको मैं आगे से एक और category जोडता हूं एक category और है वो उन लोगों की है कि जो दिल्ली में रह रहे हैं और parents वही रहना चाते हैं और नई generation जो है वो कहते है कि भी बेच के तुम इधर जाओ तो उसमें जो parents की category है वो उठा उठा के articles देख ये plaster जहर रहा है देख वहां multi story में ये गिर गया या ये गड़बढ है वो गड़बढ है क्योंकि आज के दिन य confirmation bias होता है जो चीज आप ढूना चाओगे internet में और इस दुनिया में मिल जाएगी आप को इसा narrative बना लो सारे narrative चलते हैं आप एक बार पकड़ लो कि ये शहर खराब है तो बस उसका खराबी ही दिखने लग जाएंगी और उसके एक आर्टिकल साते रहेंगे और उनी को आप देखके अपना map dand बना लो थोड़ा गहरा वीडियो है psychological levels पर क्या-क्या play out करता है हमारे उन सब चीजों की चर्चा है जैसे अगर आप बहुत bullish है real estate पर क्योंकि आपने कोई चीज खरीद ली एक साल एट साल पहले लेट से दौर का expressway पर अब आप चीर on कर रहे हैं come on और rate बढ़ जाए और rate बढ़ जाए माल खतम हो जाए क्योंकि अब आपका वहाँ win करने के लिए आपका stake है अब जो खरीद नहीं सकता है किसी भी कारण से ठीक है वो खहीं फसा हुआ है या उसने जो property ली थी वो beginner है या उसके पास fresh inflows नहीं है या rate बढ़ चुके है कोई भी कार अपनी तरफ से कर रहा है तो constant cheering इस तरह से हो रही है और बीच में कई मासूम लोग वैसे फसे पड़े हैं जो इनका सब कुछ forward सुनते देखते हैं कि वो decision नहीं ले पा रहे हैं ये वो लोग है जिनने कहीं property खरीदी नहीं और fresh खरीदना जा रहे हैं और जहां लेने जाते ह सब डराने वाले आ जाते हैं ये नहा वाला बनेगा नहीं पुराना वाला बेकार है ठीक है तो फिर क्या करिदे नहे वाले का वेट करो बनने का और वेट करके जब बन जाये दिख जाये तब खरीद लेना कुछ भागा नहीं जा रहा पर fact of life कह है जब आदमी जो rate follow कर रहा है तो भाया rate बढ़ते जा रहे हैं एक लाख रुपे की तंखा के लिए एक महीने काम करना पड़ता है और सेविंग्स पचास जार से जादा नहीं होती लाख रुपे की तंखा वाले की tax चला जाता है बाकी खर्चे चले जाते हैं तो साल के अगर 6 लाख रुपे की saving है जि सब ऐसे ही दिखा रहे हैं सब ऐसे ही बता रहे हैं कुछ नहीं है बहुत oversupplied है पिटा हुआ है तो यह जो narratives counter narratives आ रही हैं इसमें क्या आप confused है as a मेरे subscriber आप बताए या बिलकुल clear है ठीक है platinum वाले तो काफी हद तक clear है तो मैं इसमे exact rates की सिसाब से बढ़ रहे हैं इस गर्मी मई के महीने rates बढ़ रहे हैं RBI ने 40 basis point बढ़ा दिया है मैंने पहले भी बताया था मैं कहा रहा था जून तक बढ़ जाना चीए April में क्यों नहीं बढ़ा वो ही बहुत बढ़ा surprise था लेकिन उसके बढ़ने से आप लोगों को देखना है कि 40 basis यानि 0.4% अगर 10 साल तक भी आ आप पूरा का पूरा लोन नहीं चुका रहे और पूरा लोन ही लेते हो तो भी 4% का फरक है प्रॉपर्टी में ठीक है आप समझे मेरी बात आपने एक करोड की प्रॉपर्टी सारी ही एक करोड लोन पे ले ली और एक रुपिया भी अगर आपने लोन नहीं चुकाना अगल बढ़ गए ठीक है तो यह बहुत important चीज है do not keep delaying your decision making जहां जो चीज आपके target में आ रही है बजट में आ रही है उतनी great और अच्छी नहीं लग रही किसी कारण से कि या रही तो छोटा लग रहा है या नहीं यह तो महंगा लग रहा है तो भी अगर आप ले लेंगे तो हो सक यह भी एक fact है तो जैसा भी narrative आप चाहेंगे आपको उसकी supply google feed से आने लग जाएगे आप चाहते हैं यह सोचना कि property market खराब है और आगे खराब करेगा और कुछ rate नहीं बढ़ेंगे और सब बिकार है यह narrative आपको follow करना है वो मिल जाएगा दूसरे वाला narrative follow करना है ठीक है कि यह तो सब कुछ ही पता नहीं कितना हो जाएगा normally जीवन actuals खहीं बीच में होता है हमेशा it is never so extreme black or extreme white it is always in between so but between इसले नहीं समझ में आता क्योंकि हमारा क्या साथ experience है हम उसी को datum बना लेते कि मेरे पापा के साथ क्या हुआ मेरे फूफा जी के साथ क्या हुआ या मेरे immediate रि experience इसी चक्कर में लोग investment में फसते हैं कोई रिष्टेदार commercial में अच्छा कर गया 10 साल पहले 8 साल पहले उसी के गुनगान गागा के बहुत लोग फस जाते हैं कोई कहीं खराब कर गया तो वहां फिर लोग घुसते नहीं जबकि वो times अलग थे rules अलग थे regulation अलग थी type of construction तरीकी होती थी financial closure किसी और तरीकी का होता था सारा structure ही real estate का कुछ अलग तरीकी का है था अब वो अलग तरीकी का हो गया लेकिन इसलिए कहता हूं समझाना और समझना मुश्किल है बहलाना और भेकाना असान है तो जो चीज़ असान है वो जादा normally करी जाते है क्योंकि समझा क्याने में जैसे मैंने अभी कोशिश करी कितना आप लोग समझ पाए कमेंट सेक्शन में लिखेगा bottom line and take away line from this video is do not make your own experiences the center thing for making decisions कहना बहुत आसान है कि don't do it but ऐसा होता है आदमी कहता है मेरी आखों ने देखा है मेरे शरीर ने महसूस किया मेरे कानों ने सुना है मेरा decision लो क्योंकि होता है कि जो parental influence है relative का influence है वो भी इतना आता है because चक्कर क्या है अगर सब लोग गलत हो रहे हैं यह सब लोगों ने बोला यह करो और आप गलत हो जाओ तो फिर उसमें आपको लगता है कि सबकी साज़ेदारी आपके ऊपर कोई नहीं आएगा आप कहता है तुन contrarian but you sometimes have to walk against the crowd because crowd के साथ चलके तो जो crowd को मिलता है बस उतना सा ही मिलेगा ठीक है इसका corollary is not true in the sense कि crowd के against चलके कुछ अच्छा हो जाएगा ऐसा भी कोई ज़रूरी नहीं है लेकिन you have to see कि जो approach contrarians for the sake of it नहीं लेनी है लेकिन अगर वो contra approach लग रही है लेकिन उसमें data backed है and intuition backed है and आपके research backed है तो please you should have that courage to take that contra approach what is the contra approach today in the real estate market if you want to know and understand please type contra c-o-n-t-r-a contra को type करें इस time पे क्या ऐसी चीज है market में जो normal लोग नहीं कर रहे लेकिन शायद वो करना जादा बेटर है ठीक है normal लोग ऐसा सोच भी नहीं रहे तो वो चीज करना आज के market में मई 2022 के market में वो चीज applicable है तो इस चीज को आप comment section में लिखेगा तो इस पे मैं आगे video बनाऊँगा कि ये ये चीजे हैं इनको आप देख सकते हैं and ये अभी बाकी लोगों ने देखनी उस level पे शुरू नहीं क आप लोगो में आप बनाएट